Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे T twenty world cup qualifier A की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से नेपाल वर्सेस फिलीपाइंस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर्स हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। प्लीज़ रिपोर्ट देख लेंगे एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेंगे कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएगी। और इसके साथ साथ E C L T ten शुरू हो रहा है, कल से एक बार वापस शुरू हो रहा है, शारजा टी टेन और बांगल, बंगाल वुमन टी ट्वेंटी जो चल रहा है, वो सारी मैचेस, अच्छे अच्छे मैचेस जहाँ पर विनिंग आपकी अच्छी हो सके, सारे मैचेस कवर किए जाएंगे। तो इसके लिए बोल रहा हूँ आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो, सर्च करके भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो इस मैच की बात करें तो ये मैच सुबह में ग्यारह बजकर तीस मिनट पर Al Amerat cricket ground Oman cricket ministry club two में शुरू होगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये बैट्समैन को अच्छी हेल्प करने वाली है, क्योंकि शॉर्ट बाउंड्री जो है यहाँ पर और बैट पे बॉल अच्छे से आ रही है, इसका पूरा फायदा यहाँ से बैट्समैन को मिलने वाला है। तो यहाँ से बैट्समैन अच्छा खासा कुछ करते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन कंडीशन क्या है, एवरेज स्कोर एक सौ पचास के आसपास मैंने लिखा है, लेकिन कंडीशन क्या है यहाँ पर, अगर नेपाल पहले बैटिंग करती है, अगर नेपाल पहले बैटिंग करती है तो आपको स्कोर एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी या फिर दो सौ प्लस भी आपको स्कोर दिखाई दे सकता है। और इनकेस अगर फिलीपाइंस अगर पहले बैटिंग करती है तो आपको मैक्सिमम स्कोर बोलूँ तो सौ से एक सौ दस, एक सौ बीस के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि ऐसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है एकदम, लेकिन फिलीपाइंस मुझे नहीं लगता कि नेपाल की बॉलिंग के सामने फिलीपाइंस टिक पाएगी। तो इसके लिए फिलीपाइंस अगर पहले बैटिंग करेगी तो काफ़ी कम स्कोर देखने को मिलेगा यहाँ पर। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड देख सकते हो, आपको चेजिंग करने वाली टीम को यहाँ पे बेनिफिट ज़्यादा है। इकतीस मैचेस के अंदर इक्कीस मैच यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है, दस मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है, लेकिन ये आंकड़े कोई मायने नहीं रखते। यहाँ से नेपाल आज की मैच 96% या 99% नेपाल ही जीतने वाली है, पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग, लेकिन फिर भी यार क्रिकेट है और यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, तो अगर कुछ आ, होता है तो बात अलग है, बाकी नेपाल ही आपको जीतती हुई नज़र आ सकती है। बात करें यहाँ पर आसिफ शेख, तो चार रन किए थे लास्ट मैच के अंदर, लेकिन प्लेयर ज़बरदस्त है और अड़तीस के एवरेज से अभी तक रन किया है, प्लस आपको I think शायद आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में भी दिख जाएगा, तो यहाँ से कैचिंग से स्टंपिंग से भी अच्छी पॉइंट्स देगा और वैसे भी विकेट कीपिंग सेक्शन में अच्छी चॉइस है यहाँ से आसिफ शेख, तो हमें लेके जाना होगा। बाकी कौशल भुर्टेल की बात करें तो ये प्लेयर बहुत ही ज़बरदस्त है। इवन अगर पहले नेपाल बैटिंग करता है ना तो मेरे कैप्टन यहाँ से कौशल भुर्टेल रहने वाले हैं।
और ये हमको नोटिस करके चलना है कि यार मेरा फेवरेट प्लेयर है और इन्होंने इंडिया के सामने जब मैच हुई थी तब बहुत ही अच्छा प्रदर्शन दिया था। आप देख सकते हो कि 69.5 की टी ट्वेंटी के अंदर एवरेज है इनकी पाँच मैचेस के अंदर, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है। और अगर इनकी पहली बैटिंग आती है तो आप आंख बंद करके इनको कैप्टनशिप या वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो कौशल पटेल को। बाकी बात करें आपसे ज्ञानेंद्र मल्ला की, ऑन डाउन बैटिंग करेंगे, पंद्रह रन किए थे लास्ट मैच के अंदर। ओवरऑल बत्तीस मैच के अंदर छः सौ तिहत्तर रन है चौबीस के एवरेज से। अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, वन डाउन खेलेंगे। और वैसे भी देखो हमें इनके टॉप ऑर्डर चाहिए, नेपाल के टॉप ऑर्डर चाहिए, क्योंकि नेपाल की हमें सात प्लेयर लेने हैं जहाँ से हम लोग टॉप ऑर्डर में यानी कि टॉप के तीन प्लेयर या फिर चार प्लेयर लेंगे और बाकी के सारे बॉलर्स ले लेंगे सात प्लेयर में से। तो यहाँ से ज्ञानेंद्र मल्ला को भी लेके जा सकते हो। अगर ज्ञानेंद्र मल्ला को मिस करना है तो यहाँ से दीपेंद्र सिंह एरी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। इनको तो लेके जाना ही पड़ेगा, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा प्रदर्शन करते हैं, लेकिन यहाँ पर उनसे हम बैटिंग से एक्सेप्टेशन नहीं रखेंगे, लेकिन बॉलिंग से ज़्यादा एक्सेप्टेशन रखेंगे। तो यहाँ से दीपेंद्र सिंह एरी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। बात करें यहाँ से आरिफ शेख की, तो आरिफ शेख कभी कभी बॉलिंग भी करवा लेते हैं। लास्ट मैच के अंदर अड़तीस रन किए थे। वैसे इससे पहले एक ट्वेंटी हुई थी जब I think UAE के सामने का वहाँ पर उन्होंने ओवर्स भी करवाई थी, तो यहाँ से ओवर्स भी करवा लेते कभी कभी। तो ओवर्स करवाएंगे तो यहाँ से विकेट लेने का चांसेस भी रहता है। तो यहाँ से आरिफ शेख भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं, लेकिन ओवर्स करवाएंगे या नहीं करवाएंगे ये कुछ कंफर्म नहीं है। हाँ, ओवर्स करवाएंगे तो विकेट जरूर लेंगे, ये कंफर्म है। <laughs> बाकी बात करें यहाँ से Lokesh Bahadur Bam, right handed batting करवा लेते plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते। लास्ट मैच के अंदर सोलह रन किए थे और इससे पहले वाले आंकड़े उनके कहीं पर मिले नहीं, तो I think कि शायद आपको थोड़े से नीचे बैटिंग करवाते नजर आएंगे। तो देखो हमें ऐसे भी ज़्यादा नीचे वाले प्लेयर्स लेना ही नहीं है यहाँ से नेपाल के। तो लोकेश बहादुर बाम तक तो हम जाएंगे भी नहीं ऐसे। हाँ, थोड़े से रिस्की खेलो तो इनको ले सकते हो। बाकी विवेक कुमार यादव का भी सेम चीज़ है, सात मैच में सत्तासी रन की पारी खेली हुई है, पारी नहीं खेली, टोटल रन किए हुए सत्तासी रन। और लास्ट मैच की बात करें तो बैटिंग करते हुए सात रन का स्कोर किया था। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। बात करें यहाँ से कमल सिंह एरी की, तो इस टीम का सबसे महत्वपूर्ण बॉलर्स की बात करें तो अभी सेकंड पोजीशन पर है। बाकी पहले नंबर पर संदीप लामिछाने को हम गिनेंगे। <laughs> बाकी कमल सिंह एरी आपको अच्छा करता हुआ नजर आ सकता है। इवन पहले अगर बैटिंग आती है ना, पहले फिलीपाइंस में की अगर बैटिंग आती है तो यहाँ से कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप हम लोग यहाँ से कमल सिंह एरी और संदीप लामिछाने के ऊपर जा सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हो सकता है कि कमल सिंह एरी भी अच्छी चॉइस है। यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में आपको दो तीन विकेट एक साथ में लेते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी संदीप लामिछाने तो ये तो हर एक लीग खेल चुके हैं, काफ़ी सारा अनुभव है, आईपीएल भी खेल चुके हैं, दिल्ली कैपिटल की तरफ से आईपीएल खेल चुके हैं और इससे पहले बी बी एल हो गया, पी एस एल हो गया, लगभग सारी लीग जो जब भी खेली जाती है तब संदीप लमिछाने जरूर होते हैं। तो यहाँ से काफ़ी अनुभवी है और इतने सारा अनुभव होने के कारण यहाँ से अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर पहले बैटिंग फिलीपाइंस की आती है तो हम लोग यहाँ से कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप कमल सिंह एरी या फिर संदीप लमिछाने हमारे कैप्टन और वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। अविनाश बोहरा ज़बरदस्त प्लेयर है, काफ़ी अच्छे यॉर्कर लगाता है और यहाँ से डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी कर सकता है और हमारे लिए अच्छी चॉइस हो सकता है यहाँ से अविनाश बोहरा। तो एज ए प्लेयर तो हमें उनको लेके जाना ही पड़ेगा क्योंकि आपको दो तीन विकेट एक साथ में लेता हुआ नजर आ सकता है। वैसे ओवरऑल भी रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे, चौबीस मैच के अंदर बाईस बाईस विकेट हैं। परफेक्ट यॉर्कर लगाते हैं अपने जैसे जसप्रीत बुमराह जैसे लगाते हैं ना, ऐसे परफेक्ट यॉर्कर लगाते हैं यहाँ से अविनाश वोहरा, तो इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है। बाकी जितेंद्र मुखिया को भी आप मौका दे सकते हो, देख लो आप जिन भी प्लेयर को लेके जा सकते हो ऐसे लेके जा सकते हो। अगर पहले बैटिंग फिलीपाइंस करवाती है तो नीचे से सारे बॉलर्स ले लेना, अगर पहले बैटिंग नेपाल की आती है तो ऊपर से सारे बैट्समैन ले लेना। तो ऐसा कुछ हो सकता है नेपाल की टीम की तरफ से। बाकी स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो कमल सिंह एरी और यहाँ से जितेंद्र मुखिया आपको स्टार्टिंग ओवर्स में दिखेंगे। और डेथ ओवर्स की बात करें तो कमल सिंह एरी और यहाँ से अविनाश बोहरा आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बेंच की बात करें तो प्रदीप एरी, उनको तो शायद ही मौका मिल सकता है। कुशल मल्ला वो भी ठीक ठाक प्रदर्शन है। शरद वेसावकर, वो इससे पहले I think एक टी ट्वेंटी खेले थे यूएई के सामने या फिर आयरलैंड के सामने, I think उनके सामने एक एक मैच खेले थे, लेकिन I think शायद ही उनको मौका मिल सकता है। बाकी केशी करण, इनको ज़रूर मौका मिल सकता है, हो सकता है आज के मैच के अंदर वो खेलते हुए नजर आ जाए। बाकी बात करें यहाँ से साहिब आलम, तीन मैच के अंदर दो रन है, दो सॉरी दो विकेट है, और यहाँ से सागर धाकल को शायद ही मौका मिल सकता है। तो इनमें से अगर कोई खेलता हुआ नजर आए तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड किए जाएंगे, तो इसके लिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ जाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो टीम फिलीपाइंस की बात करता हूँ मैं यहाँ से। आ, देखो काफ़ी अनुभव बिल्कुल नहीं होगा इनके पास, और कभी-कभी ये लोग मैच खेलते हैं तो ज़्यादा अनुभव नहीं है, और ऐसी कुछ आती है जैसे क्वालिफायर और ऐसे मैचेस जब आती है तब इंटरनेशनल टीम के साथ उनको भिड़ंत होती है। जैसे भी नेपाल, नेपाल अभी इनके सामने अगर देखने के लिए जाए तो हम जैसे इंडिया और केन्या की मैच होती है उस तरह से होने वाला हो सकता है। यहाँ से फिलीपाइंस की बात करें तो रिचार्ज गुडविल जो कि इस टीम के सबसे मजबूत बल्लेबाज हैं, जिन्होंने चार मैच के अंदर 46 मैच 46 रन किए हुए हैं, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। और लास्ट लास्ट मैच की बात करें तो जीरो रन का स्कोर किया था। तो अगर इनके मेन प्लेयर ही जीरो पे आउट हो रहे हैं और इनके मेन प्लेयर को ही रिकॉर्ड देख देख सकते हो आप, तो इनसे ऊपर आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कौन से लेवल की टीम होने वाली है। बाकी कपिल कुमार ने लास्ट मैच के अंदर तेईस रन किए थे और राइट हैंड बैटिंग करवा लेते प्लस राइट हैंड फास्ट गेंदबाजी करवा लेते, लेकिन ओवर्स तो नहीं की थी, लेकिन बैटिंग से तेईस रन का एक अच्छा और सम्मानजनक स्कोर किया था यहाँ से। तो कपिल कुमार यादव भी एक अच्छी चॉइस हो सकती है। बाकी जोनाथन हिल, ये आपको वन डाउन खेलते हुए नजर आ सकते हैं, इवन हो सकता है ये ओपनिंग भी करवा ले। चार मैचेस खेले जहाँ पर पंद्रह रन किए, तीन विकेट्स भी लिए, लेकिन लास्ट मैच के अंदर ओवर्स तो नहीं करवाई थी। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते plus right arm medium fast गेंदबाजी करवा लेते हैं। अभी इस टीम का सबसे मजबूत अभी मैं प्लेयर बोलूँ जो कि अच्छा प्रदर्शन कर सकता है इस टूर्नामेंट में या इस मैच में, तो वो है डेनियल सी डेनियल सी स्मिथ। पैंतीस रन किए थे। अच्छी मजबूत पारी उनकी तरफ से आई थी कि अपनी टीम को बचाने के लिए कोशिश तो करते हैं, तो यहाँ से पैंतीस रन किए थे, चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी भी की थी। हालांकि विकेट उनको नहीं मिले थे, लेकिन प्रदर्शन ठीक ठाक रहा। तो यहाँ से डेनियल सी स्मिथ हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। बाकी हेनरी टेलर, इनको लेके जा सकते हो आप। चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट्स उनको नहीं मिला था, बाकी बैटिंग से चार रन किए थे, तो बैटिंग से थोड़े से ऊपर आ रहे हैं, ओवर्स भी पूरी करवा रहे हैं। तो यहाँ से देखो इनकी टीम की तरफ से हमें चार प्लेयर लेने, तो यहाँ से कौन से कौन से ले सकते हो, एक तो डेनियल सी स्मिथ ले सकते हो, यहाँ से हेनरी टेलर को ले सकते हो और यहाँ से विमल कुमार को ले सकते हो। उन्होंने भी पंद्रह रन की पारी खेली थी, तीन ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट्स उनको नहीं मिला था। तो ये तीन प्लेयर तो हो गए। अभी चौथे प्लेयर की बात करो तो यहाँ से कपिल कुमार को ले सकते हो या फिर यहाँ से पुडोस्की को ले सकते हो। पुडोस्की ने भी चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट्स नहीं मिला था, लेकिन बैटिंग करते हुए छः रन किए थे। जीन मिगुल सी पुडोस्की। <laughs> यहाँ से जॉर्डन एलेग्री, तो वो तो खाली टीम से जुड़े थे लास्ट मैच के अंदर, परफॉर्मेंस कुछ भी नहीं था उनका बैटिंग से या बॉलिंग से। सेम चीज़ यहाँ से ग्रांट रस के बारे में भी था। तो ये दोनों प्लेयर्स के बारे में तो ज़्यादा बात ही नहीं करेंगे। हाँ, यहाँ से हुजैफा मोहम्मद अकरम को जरूर ले सकते हो। चार मैच के अंदर सात सात विकेट है उनके खाते में, क्लब टी ट्वेंटी की बात करो तो। लास्ट मैच के भी चा, चार ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट लेके आ गए थे। तो इनको अगर लेके जाना हो तो इनको लेके जा सकते हो यहाँ से हुजैफा मोहम्मद अकरम को। तो चार प्लेयर मैंने बता दिया कौन से लेने हैं। जैसे गुर भूपिंदर सिंह को मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करता, एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी और बैटिंग से काफ़ी नीचे आए थे। तो बेंच की बात करें तो हेनरी फोर्ड आहूजा है यहाँ से, शिव मोहन बुसी रेड्डी है यहाँ से, मचंडा बिडप्पा है और यहाँ से वैभव पुरोहित है। तो इनमें से अगर कोई खेलता है तो इनके स्टेट भी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड किए जाएंगे। इनमें से अगर खेलेगा तो कौन खेलेगा, शिव मोहन बुसी रेड्डी, इनके कुछ रिकॉर्ड ठीक ठाक है, चार मैच के अंदर 126 रन है, तो इनको हो सकता है अगली मैच के अंदर मौका मिल सकता है। तो चलिए अभी हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन में से हम आसिफ शेख के जगह साथ जाएंगे। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करें तो ज्ञानेंद्र मल्ला है, यहाँ से आरिफ शेख को पिक किया और यहाँ से कौशल भोटेल को मैंने पिक किया हुआ है। आप अगर चाहें तो यहाँ से गुडविल के साथ जा सकते हो, ओपनिंग करवाएगा उनकी टीम की तरफ से, तो उनके साथ जाना हो तो जा सकते हो। बाकी जे हिल जो कि वन डाउन खेलेगा, इनको भी लेके जाना हो तो जा सकते हो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करो तो दीपेंद्र सिंह एरी है यहाँ से, डी स्मिथ है, डी क्रिस्टोफर स्मिथ है और यहाँ से विमल कुमार को पिक किया हुआ है। और बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो संदीप लमिछाने ने यहाँ से हेनरी टेलर और यहाँ से कमल सिंह एरी और यहाँ से एच मोहम्मद को मैंने पिक किया हुआ है। अभी हमने दो बॉलर मिस किए हैं, यहाँ से अविनाश बोहरा और यहाँ से जितेंद्र मुखिया। तो इनमें से अगर ये, ये बॉलर्स को मौका देना चाहो तो अपने हिसाब से दे सकते हो। अभी कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप की बात करूँ तो ये मैंने कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप दी है ये सोच के कि नेपाल पहले बैटिंग करवाएगा। अगर नेपाल पहले बैटिंग करवाएगा तो यहाँ से कौशल पटेल मेरे कैप्टन रहने वाले हैं और आसिफ शेख दोनों ही ओपनिंग करवा रहे हैं और ज़बरदस्त प्लेयर है दोनों ही अपनी तरफ से, तो ये मेरे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप रहने वाले हैं। अगर इनकेस फिलीपाइंस पहले बैटिंग करवाती है तो यहाँ से संदीप लानी हमें मेरे कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टनशिप मेरे रहेंगे कमल सिंह एरी। तो कुछ इस तरह से टीम हो सकती है, आप देख सकते हो। और इसमें भी फाइनल लाइनअप के बाद आपको काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए दिखेंगे। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए सिंपली टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, वहाँ पर आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लस कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच कर दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर से, और बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। एक बार वापस बोलना पड़ रहा है यार, आप लोग भूल जाते हो तो, क्योंकि यार फाइनल अपडेट आपको मिलते रहे और जो भी अच्छी मैचेस है उसके सारे वीडियोस के थ्रू आपको एनालिसिस मिलती रहे। तो पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।